नमस्कार दोस्तों, mponline CSC business training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Voter Card और आधार कार्ड को भी आपस में जोड़ा जाना है अब, और ये जो जानकारी है ये ऑफिशियली ट्विटर हैंडल पर अनाउंस कर दी गई है और शुरुआत इसकी होगी मुंबई से। तो इलेक्शन कमीशन ने ये डिसाइड किया है कि जैसे अभी पैन कार्ड और आधार कार्ड को आपस में लिंक किया गया था, उसी प्रकार से अब आपका Voter Card और आधार कार्ड इन दोनों को भी आपस में लिंक किया जाएगा, ताकि किसी भी प्रकार से जो फर्जी मतदान होते हैं उनको रोका जा सके और अब Voter Card और आधार कार्ड भी एक दूसरे से लिंक हो सकेंगे, जो आप खुद से ऑनलाइन कर सकते हैं। और ऑनलाइन करने की ये प्रक्रिया 1 अगस्त से शुरुआत होगी, जिसकी शुरुआत मुंबई से होने वाली है। सबसे पहले मुंबई और पूरे देश में ये जो अभियान है, ये जो कैंपेन है वो स्टार्ट होगा, 1 अगस्त से स्टार्ट होगा। और इस कैंपेन के दौरान आपको आपके Voter Card से आपके आधार कार्ड को लिंक करना है। कैसे करना है आज के वीडियो में बात करेंगे। अगर आपने एनवीएसपी पर, यानी कि ये जो नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल है, इस पोर्टल पर अभी तक अपना यूजर नेम और पासवर्ड जनरेट नहीं किया, यानी कि आपने अभी तक साइन अप नहीं किया हुआ है, तो आपको सबसे पहला काम तो ये करना है कि आपको इस पे एक अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना होगा। उसके बाद ही आप इस पोर्टल के माध्यम से अपने जो Voter Card है उस पर आधार कार्ड को लिंक कर पाएंगे, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। यदि आपको भी जानना है कि किस प्रकार से इस पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए, ताकि एक नए वीडियो में हम आपको इसकी लॉगिन करने की पूरी प्रक्रिया अलग से समझा सकें। आज बात करेंगे किस प्रकार से आप आधार को लिंक कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले तो आपको उसको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद ये जो एनवीएसपी पोर्टल है, ये जो N V S P dot in, इस पोर्टल पे आपको जाना है। यहां पर एक ऑप्शन आपको मिलता है सर्च इन इलेक्ट्रॉल रोल। यहां पर मैं आपको वेबसाइट में भी दिखाने का प्रयास करूंगा। ये एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है सर्च इन इलेक्ट्रॉल रोल, ठीक है, इलेक्टोरल रोल। अब इसके अंदर आपको जाना है, लेकिन कब जाना है, लॉगिन करने के बाद। तो यहां पर जाने के बाद यहां पर आपको आपका पर्सनल डिटेल और या फिर एपिक नंबर डालना होगा। एपिक नंबर डाल के जब आप सर्च करेंगे तो यूजर को यहां पर फीड आधार नंबर का ऑप्शन मिलेगा, जो स्क्रीन की बाईं ओर दिखाई देगा, वहां पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने एक पॉपअप विंडो ओपन होगी, जहां आपको अपनी आधार कार्ड की डिटेल डालनी होगी और ओटीपी के माध्यम से इसे वेरीफाई करना होगा, देन सबमिट कर देना होगा। तो बहुत ही आसान तरीका होगा। इसके लिए आपको सिर्फ दो चीजों की मुख्य रूप से आवश्यकता है। पहली तो ये कि आपका एक यूजर नेम और पासवर्ड, यानी कि आपने यहां पर अपना साइन अप करके रखा हो वोटर पोर्टल जो है आपका एनवीएसपी में, और दूसरी चीज आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि ओटीपी के माध्यम से यहां पर यह वेरीफाई होगा डेटा, और वेरीफाई होने के बाद ही आप इसमें एक दूसरे से आधार और जो Voter Card है उसको एक दूसरे से लिंक कर पाएंगे। इससे संबंधित और भी जानकारी हम आपको चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।